कोरोना करफ्यू का फालन कराने के लिए इस्तानिय प्रिशासने का दिकारी सक्त नजर आ रहे हैं करफ्यू के दोरान नायब तैसिलदार टीके वेसके और नगरपाली का CMO प्रेम बहसुरे अपने दलवल के साथ बाजार में निकले और इस दोरान बैयार में कई दुकानदार सटर लगा कर दुकान के अंदर ग्राकों को वैठा कर सामन वेज रहे थे प्रिशासने कीम दुआरा 500 रुपे का चालन काट कर दुकानों को बंद करवाया गया बदुकानों में बैठे लोगों को घर जाने की हिदायत दी गई नायब तैसिलदार नतीके बिसके ने वताया कि कुल 45 चालन बनाए गए हैं जिन में चार दुकानदारों के 55 रुपे और अन्य 41 चालन 100 रुपे के बनाए गए वहीं बेवज़ाए गूमने वाले बाहन चालोकों पर भी पुलिशने कारवाय की है टी आई संजद उवेदी ने अपनी टीम के साथ वेरिकेट्स लगा कर आने जाने वाले लोगों को रोका और उनसे पूछताच की वहीं सही जवाब नहीं बताने पर उन पर चालानी करवाई की गई वहीं टी आई ने अनावशक घर से बाहर गूमने वाले पर शक्त समझाय से देते हुए कोरोना कर्फियों का पालन करने वा घर में ही रहने की हिदाय दी गई करवोन बढवाई से यूडी नियूस के लिए सोन नायक की रिपोर्ट